हाँ तो दोस्तों, जैसे आपने टाइटल देखा होगा तो आपको देख के समझ ही गया होगा कि ये वीडियो किस टॉपिक पे। तो दोस्तों ये वीडियो हम star delta starter के बारे में बताएंगे, उसकी कंट्रोल वायरिंग के बारे में बताएंगे। शुरू से लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, स्किप मत करिएगा, क्योंकि एक एक पॉइंट बहुत ही बारीकी से बनाया गया है और आपको समझाया गया है। तो आप शुरू से लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोग को star delta starter की कंट्रोल वायरिंग करने में कोई तकलीफ़ ना हो, या किसी इंटरव्यूअर को जवाब देने में कोई तकलीफ़ ना हो, या इंटरव्यूअर के थ्रू कोई सवाल किया कि स्केच बनाओ star delta starter की कंट्रोल वायरिंग के बारे में, तो आप बनाने में कोई तकलीफ़ ना हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि कंट्रोल वायरिंग के बारे में। तो आप देख ही होंगे मोटर में दो तरह की वायरिंग होती है। Motor starter जो होता है star delta starter की दो तरह की वायरिंग होती है, एक पावर की वायरिंग होती है, एक कंट्रोल की वायरिंग होती है। तो आप अगर पावर की वायरिंग नहीं देखे होंगे तो आप मेरा वीडियो चेकआउट कर सकते हैं, उसमें मैंने आप star delta starter की पावर की वायरिंग बता दी है। ठीक है दोस्तों, तो आज हम लोग सीखेंगे star delta starter की कंट्रोल की वायरिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें क्या क्या हमें चाहिए, तो सबसे पहले ये कंट्रोलिंग फ्यूज, ये हो गया फ्यूज। ठीक है दोस्तों, एक हो गया फ्यूज, ये कंट्रोल के लिए रखते हैं हम लोग। उसके बाद उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक ओवरलोड रिले लगा देंगे, ओवरलोड रिले। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग स्टॉप पुश बटन, ये हमेशा एनसी रहता है। ठीक है दोस्तों, स्टॉप पुश बटन ये हमेशा एनसी रहता है। उसके बाद से यहीं से आउटपुट निकालेंगे हम लोग, स्टार्ट पुश बटन, ये हमारा एनओ रहता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहीं से निकाल के एक मेन कॉन्टेक्टर में जोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमारा हो गया मेन कॉन्टेक्टर, एमसी मतलब मेन कॉन्टेक्टर। ठीक है दोस्तों, अभी ये हम लोग जो बनाए यहाँ तक तो आप देखे होंगे ड्यूअल स्टार्टर की ये कंट्रोल वायरिंग है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे हम लोग इसमें सप्लाई देंगे ये ओवरलोड यहाँ तक आएगी, जैसे हम लोग इसको प्रेस करेंगे ये मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल हम लोग डायरेक्ट दे दिए।
ठीक है दोस्तों, ये हमारा हो गया न्यूट्रल, न्यूट्रल डायरेक्ट दे दिए। आप लोग देखिएगा कॉन्टेक्टर के पीछे की तरफ आपका आ, ये जो कॉन्टेक्टर कॉइल है वो कितने वोल्ट का है, अगर 220 वोल्ट का है तो आप न्यूट्रल डायरेक्ट दे दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब जैसे ही हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे ये कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। ये जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है ये ऑन हो जाएगा। यहाँ तक का प्रोसेस आप देखिए, ये पूरा सीरीज में हम लोग कनेक्ट किए। ठीक है दोस्तों, fuse, overload, relay, stop push button, stop push button हमेशा एनसी यूज़ करते हैं, एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करते हैं, और स्टार्ट का एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे हम लोग इसको प्रेस करेंगे मेन हम लोग का कॉन्टैक्ट ऑन हो जाएगा। लेकिन उस केस में क्या होगा, ये कुछ सेकंड के लिए ऑन होगा। जैसे हम लोग प्रेस करके हाथ हटाएंगे वैसे ही वापस ये ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक मेन कॉन्टेक्टर का एनओ हम लोग इसमें लगा देंगे, मेन कॉन्टेक्टर का एनओ यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, एनओ मेन कॉन्टेक्टर का एनओ पॉइंट इधर हम लोग कनेक्ट कर देंगे। इसको ये इसको हम लोग होल्डिंग कॉइल भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे हम लोग यहीं से कॉमन कर देते हैं। अभी यहाँ से क्या करेंगे, टाइमर लगा देंगे। ये हम लोग का हो गया टी फॉर टाइमर। ठीक है दोस्तों, टाइमर लगा दिए। अब हम लोग क्या करेंगे, हमारा क्या क्या ऑन होना चाहिए एक समय में, मेन कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इधर एक स्टार कॉन्टेक्टर लगाएंगे, स्टार कॉन्टेक्टर। ये हमारा हो गया एस फॉर स्टार। ठीक है दोस्तों, न्यूट्रल डायरेक्ट दे देंगे। ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया। ठीक है दोस्तों, न्यूट्रल हम लोगों ने डायरेक्ट दे दिया। अभी हम लोग इसको डायरेक्ट नहीं लगा सकते, तो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, इधर एक टाइमर का एनसी कॉन्टैक्ट। ठीक है दोस्तों, ये जो टाइमर है इसका, ये टाइमर का एनसी कॉन्टैक्ट हमेशा स्टार के लिए यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, इंटरलॉकिंग के लिए भी हम लोग लगा देंगे डेल्टा का, इधर डी फॉर डेल्टा, डेल्टा का एनसी कॉन्टैक्ट। ठीक है दोस्तों, हाँ तो ठीक है दोस्तों, इधर डेल्टा का एनसी कॉन्टैक्ट हम लोग हमेशा स्टार के लिए यूज करते हैं इंटरलॉकिंग के लिए, कि एक समय में हमारा तीनों कॉन्टेक्टर एक साथ ऑन ना हो, इसीलिए हम लोग डेल्टा का एनसी कॉन्टैक्ट हमेशा स्टार के लिए यूज करते हैं और टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट डेल्टा के लिए हमेशा यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हो गया टाइमर, टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट। ठीक है दोस्तों, कंफ्यूज मत होइएगा, अगर कुछ भी कंफ्यूजन होगा तो मुझे कमेंट में कमेंट करिएगा। ठीक है दोस्तों, हमेशा टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट डेल्टा के लिए यूज करते हैं और स्टार का एनओ कॉन्टैक्ट हमेशा डेल्टा के लिए यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं बना लेता हूं, फिर वापस से आपको एक बार अच्छे से समझा दूंगा। ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया स्टार का एनओ कॉन्टैक्ट, ठीक है दोस्तों। और ये न्यूट्रल हम लोगों ने डायरेक्ट दे दिया। न्यूट्रल क्यों डायरेक्ट दिया? क्योंकि हमारा जो भी कॉइल है वो 230 वोल्ट का है, ठीक है दोस्तों। आप लोग देख लीजिएगा कॉन्टेक्टर के ऊपर कि कितने वोल्ट की कॉइल है, ठीक है दोस्तों, उसके हिसाब से दे दीजिएगा। अगर 440 का होगा तो आप एक फेस डायरेक्ट दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप समझ लेते हैं इसकी वर्किंग कैसी होती है, ठीक है दोस्तों। जैसे हम लोग सप्लाई देंगे हमारी सप्लाई यहीं तक आके रुक जाएगी। जैसे हम लोग स्टार्ट पुश बटन प्रेस करेंगे वो हमारी सप्लाई मेन कॉन्टेक्टर को चली जाएगी। अब वैसे ही जैसे ही हम लोग छोड़ेंगे तो क्या करेगा, ये जो एनओ है, मेन कॉन्टेक्टर का एनओ है, ये हमारा एनसी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये हमारा एनसी में कन्वर्ट हो जाएगा, ये ओपन हो जाएगा, हमारी सप्लाई यहाँ से ऐसी मिलती रहेगी। अब उस केस में क्या होगा, हमारी सप्लाई टाइमर को भी मिल रही है और स्टार को भी मिल रही है, क्योंकि हम लोग टाइमर का एनसी कॉन्टैक्ट हम हमेशा स्टार के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि हमारा मोटर जो स्टार्ट करते हैं तो पहले हम लोग मेन कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर को ही ऑन करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसीलिए हम लोग पहले टाइमर का एनसी कॉन्टेक्ट स्टार के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है दोस्तों। ये डेल्टा डेल्टा का एनसी कॉन्टेक्ट स्टार के लिए इसलिए यूज़ करते हैं, ये इंटरलॉकिंग के लिए, ठीक है दोस्तों, कि इन केस हमारा कोई भी सिचुएशन में हमारी तीनों कॉन्टेक्टर एक साथ ऑन ना हो, इसीलिए हम लोग इधर दो प्रोटेक्शन लगा दिए। टाइमर का एनओ हम लोग डेल्टा में लगाए और स्टार का एनओ भी डेल्टा में लगाए कि एक साथ दोनों ऑन ना हो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ तक आप लोगों ने समझ गया कि इंटरलॉकिंग का कैसे कौन सा यूज़ करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब चलिए इसका प्रिंसिपल देख लेते हैं कैसा ये वर्क करेगा। जैसे ही हम लोग सप्लाई इधर स्टॉप, सप्लाई हमारी यहीं तक रुकी हुई है, ठीक है दोस्तों, ये हमारी सप्लाई यहीं तक रुकी हुई है। अभी हम लोग जैसे स्टार्ट बटन पुश करेंगे तो वो हमारी सप्लाई कॉन्टेक्टर को जाएगी, ठीक है दोस्तों। उसका जैसे ही छोड़ देंगे, हमारी ये जो एनओ कॉन्टेक्ट था, जो ये मेन कॉन्टेक्टर का जो एनओ कॉन्टेक्ट था वो एनसी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, वो एनसी हो जाएगा और हमारी सप्लाई मेन कॉन्टेक्टर, टाइमर और स्टार एक साथ ऑन हो गए, ठीक है दोस्तों। क्यों ऑन हुए? क्योंकि हम लोगों ने टाइमर का एनसी एनसी यूज़ किया है और डेल्टा का भी एनसी यूज़ किया है, तो इसीलिए, और ये दोनों एनओ है। हमारी सप्लाई इसको, इसको, इसको तीनों को मिलती रहेगी और हमारा डेल्टा ऐसे ही रहेगा। टाइमर में हम सेटिंग कर देते हैं 10 सेकेंड, 15 सेकेंड, 30 सेकेंड, ऐसी सेटिंग। वो जितनी सेकेंड के हम लोग सेटिंग कर देंगे उतनी सेकेंड के बाद ये जो होता है, ये जो अभी टाइमर का एनसी है ये एनओ हो जाता है, ठीक है दोस्तों। और ये डेल्टा का जो एनसी है ये भी एनओ हो जाता है, ठीक है दोस्तों। अब इस केस में क्या होगा, ये जो टाइमर का हम लोगों ने एनओ डेल्टा के लिए यूज़ किया था ये उस वक्त में एनसी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वो टाइमर के थ्रू जब हम लोग 10 सेकेंड 15 सेकेंड जितना भी सेटिंग करे रहेंगे उस टाइमर में, उसके उसके बाद वो अपने आप एनसी हो जाएगा। इधर भी स्टार का भी है, ये भी एनसी हो जाएगा। अब ये जो हमारा ये जो हमारा पहले जो एनसी था ये एनओ हो जाएगा। एनओ मतलब ऐसे हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आपको समझने के लिए मैं बना रहा हूँ, लेकिन आप लोग इतना ही जो बना के दे देंगे तो आप लोग को इंटरव्यूअर पास कर देगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया star delta starter की कंट्रोल वायरिंग। हाँ तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों ने समझ गया होगा कि star delta starter की कंट्रोल वायरिंग कैसे होती है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको कोई इतने contactor, push button, relay, fuse ये सब दे दे तो आप लोग star delta starter की कंट्रोल वायरिंग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। Thank you.